तो दोस्तों आज की मेरी ये वीडियो अगर एक बार आप लोग पूरी देख लेते हो तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप लोग स्पॉट ट्रेडिंग करके बाइनेंस ऐप के थ्रू डेली के 15 से 20 डॉलर तो भाई चुटकी बजा के कमा लोगे। Because हम सब लोग जितने भी यूट्यूबर हैं या फिर मैं आपको सीधी बात बता रहा हूं, वो सारे लोग यहाँ पे पैसा कमाते हैं घर बैठ के, उनको कोई जॉब भी नहीं करनी पड़ती। लेकिन मैं जानता हूँ कि आप में से काफ़ी लोग न्यू होंगे, आपको ये भी पता नहीं होगा कि आखिर किस टाइम पे किस टोकन को बाय और सेल करना चाहिए। आपको पता कैसे चलेगा कि ये बेस्ट टाइम है किसी भी टोकन को बाय करने का, इसके ऊपर मैं आपको बताऊंगा। और आज आपको एक बेसिक चीज़ सिखाऊंगा जिसको भाई देखने के बाद जब भी आप लोग यहाँ पे स्पॉट ट्रेडिंग करने आओगे या फिर आप लोग जो है ना किसी भी टोकन को खरीदोगे, आपको पहले से पता लग जाना चाहिए कि इस टाइम पे अगर मैं इसको खरीद रहा हूँ तो अगले 15 से 20 मिनट के अंदर इसकी क्या वैल्यू होगी, मुझे कितना प्रॉफिट या फिर लॉस। यहाँ पे लॉस तो होता नहीं है, बेसिकली ये स्पॉट ट्रेडिंग है, फ्यूचर ट्रेडिंग की तरफ मैं आपको लेके नहीं जाऊंगा और ना ही रिकमेंड करूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो पूरी देखनी है। सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दो ताकि आने वाले टाइम में जो बाइनेंस का लेजेंड कोर्स मैं यहाँ पे अपलोड करने वाला हूँ वो सारी वीडियो आप सभी लोग देख पाओ, और वीडियो को लाइक भी करना। और हाँ, एक बात तो आपको बताना भूल गया था, ये बात मेरी गौर से सुनिएगा। यहाँ पे लोग ट्रेडिंग तो करना चाहते हैं, लेकिन वो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो चाहते हैं कि यार हमें ना फ्री के सिग्नल चाहिए, हमें पता कैसे चलेगा कि किस टाइम पे किस टोकन को बाय करें, मतलब कोई सिग्नल देने वाला बंदा होना चाहिए। तो आप सभी लोगों के लिए फ्री में मैंने अपना व्हाट्सअप चैनल यहाँ पे बना लिया है और वहां पे मैं डेली के सिग्नल देता हूं। यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हो और मैं आपको गारंटी से बोलता हूं कि यहाँ पे जो भी सिग्नल आते हैं ना 100% परफेक्ट होते हैं स्पॉट ट्रेडिंग के। और भाई जितने भी लोगों ने वहां पे मुझे ज्वाइन कर रखे हैं तो वो बंदे डेली प्रॉफिट बना रहे हैं, तो आप भी जाके मुझे ज्वाइन कर सकते हो और फ्री के सिग्नल ले सकते हो। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं अपने व्हाट्सएप चैनल का लिंक डाल दूंगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके अभी से ही मेरी कम्युनिटी का हिस्सा बन जाओ ताकि आने वाले टाइम में आप भी घर बैठ के प्रॉफिट कमा पाओ। और वो जो मेरा व्हाट्सअप का चैनल है, एक तो मैंने टोटली फ्री उसको रखा है आप सभी के लिए, और वहां पे जो मैं आपको सिग्नल देता हूँ ना इतने परफेक्ट होते हैं, मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप कोई पेड चैनल भी ज्वाइन करते हो ना, पेड ग्रुप जैसे लोगों को होते हैं कि मंथली एक हज़ार डॉलर उसकी फीस होती है, तो वहां पे भी आपको इतने परफेक्ट सिग्नल नहीं मिलेंगे जितने मैं देता हूं। बाकी आप पे डिपेंड करता है, मेरा काम था आपको समझाना। अब यहाँ पे सबसे पहली शुरुआत ये करते हैं कि अगर आप न्यू बंदे यहाँ पे आए हो या फिर आपको बाइनेंस के बारे में थोड़ी सी नॉलेज है, अब आप यहाँ पे पैसे कमाना चाहते हो, ठीक है, आपके पास बैलेंस भी यहाँ पे पड़ा है, तो फिर आपको सबसे पहले क्या देखना है कि यार अगर मैं इस कॉइन के अंदर भाई इसको खरीद रहा हूँ तो इसका फ्यूचर क्या है, मतलब मुझे प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा, वो कैसे पता करना है, ठीक है। अब सोलाना के ऊपर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, सॉरी बाइनेंस के ऊपर तीन से चार ऐसे टोकन हैं जो मेजर टोकन यहाँ पे होते हैं, एक तरह से सेक्शन आप इनको बोल सकते हो। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। पहला है यहाँ पे बीटीसी मतलब बिटकॉइन, दूसरा है यहाँ पे इथीरियम। मैं ये नहीं बोल रहा कि इसके ऊपर आपको ट्रेड करनी है, पहले सीखो। उसके बाद बी बीएनबी टोकन है बाइनेंस का, उसके बाद है सोलाना ब्लॉकचेन मतलब सोलाना का टोकन, उसके बाद एआई वगैरह और भी बहुत सारी चेन है यहाँ पे, लेकिन जो मेजर है वो पाँच से छः हैं, चार मैंने ये बता दी, एक एआई की फील्ड है और एक दो और भी हैं। तो अब देखिए ये मेजर ब्लॉकचेन है पाँच से छः, इसके अंदर जो है ना इसके जो टोकन होते हैं ये बहुत कमाल के होते हैं। अब आ, इन ब्लॉकचेन के जो नाम मैंने आपको बताया ना, सोलाना का टोकन हो गया, इनके नीचे भी मीम कॉइन होते हैं, एक तरह से ऑल्ट कॉइन होते हैं, मीम कॉइन होते हैं जो इन्हीं की ब्लॉकचेन के ऊपर बने होते हैं। जैसा कि यहाँ पे सोलाना, ठीक है, सोलाना का तो अभी जब मैं ये वीडियो बना बना रहा हूँ तो ऑलमोस्ट 260 डॉलर का हो चुका है, ठीक है। तो अब सोलाना को कुछ लोग बाय कर सकते हैं, कुछ लोग नहीं भी कर सकते, और यहाँ पे तो बाय करना भी नहीं चाहिए क्योंकि काफ़ी भाई प्रॉफिट में है ये, अब यहाँ से नीचे भी गिर सकता है। लेकिन इसके छोटे कॉइन भी होते हैं जो इनकी ब्लॉकचेन के ऊपर बनते हैं। उसी तरीके से इथीरियम, इथीरियम एक बड़ा टोकन है, ऑलमोस्ट तीन चार हज़ार डॉलर पे ऊपर नीचे रहता है, तो इसकी ब्लॉकचेन के ऊपर छोटे टोकन भी होते हैं। तो चलिए मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखाई देता हूँ, ऐसे मुझे लगता है कि आपको समझा नहीं पाऊंगा, आप लोगों को बस तसल्ली से मेरी ये वीडियो देखनी है। देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे मेरे सामने एक टोकन आया है, मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए आपको अगर दिखाऊं तो किधर गया किधर गया, ये देखिए दोस्तों, ठीक है, इस टोकन का नाम है डब्ल्यू एल डी और ये मेरा फेवरेट है, ये भी एक तरह से टोकन। अब इस टोकन की जो प्राइस यहाँ पे चल रही है वो 2.3 के ऊपर ऑलमोस्ट ढाई डॉलर के करीब करीब यहाँ पे चल रहा है। पिछले दिनों ये कितने का चल रहा था, ये चल रहा था 1.5 के ऊपर, ऑलमोस्ट डेढ़ डॉलर के करीब करीब था। लेकिन पहले देखें तो ये वन डॉलर से ऊपर भाई गया है, वन डॉलर से उठ के अभी ऊपर गया है क्योंकि मार्केट पंप हो चुकी है। अब देखो ये इसका जो ट्रेंड यहाँ पे बन रहा है ना, मार्केट जा रही है ऊपर बुलिश की तरफ। अब आपको लगता है कि नहीं यार अगले कुछ टाइम में ये टोकन जो है ना ऊपर जा सकता है, तो मुझे पता कैसे चलेगा कि असल में ये टोकन किस ब्लॉकचेन के ऊपर बना है। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, इन्फो के अंदर आपको आना है टोकन की, और यहाँ पे नीचे देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको पूरा आइडिया हो जाएगा। यहाँ पे ये लिखा है कि ये टोकन जो है ना एआई की ब्लॉकचेन का है, एआई को फॉलो करता है। आपको पता है कि लॉन्ग टर्म में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो एआई के जो प्रोजेक्ट हैं काफ़ी कमाल के प्रोजेक्ट होते हैं। अभी ये टोकन की प्राइस काफ़ी अप जा चुकी है, तो इस टाइम पे मैं इसको रिकमेंड करूंगा नहीं। अच्छा, उसी तरीके से अगर अभी भी आपको समझ नहीं आया, मैं आपको एक और टोकन दिखाता हूँ, डब्ल्यू आई एफ. अब अगर मैं इसके भाई इन्फो के अंदर आऊँ ना, यहाँ पे आपको एक बात मैं बता देता हूँ, इन्फो के अंदर आने के बाद पूरा डाटा आपको इसका शो हो जाएगा। ये जो टोकन है डब्ल्यू आई एफ वीप, ये बेसिकली भाई मीम कॉइन है और ये सोलाना के नेटवर्क के ऊपर बना हुआ है। समझ रहे हो मेरी बात को?
सोलाना का नेटवर्क, ठीक है, सोलाना जो टोकन मैंने आपको दिखाया। अब यहाँ पे इस टाइम पे इसके टोकन की जो प्राइस यहाँ पे चल रही है ना दोस्तों, वो चल रही है थ्री पॉइंट थ्री ऑलमोस्ट भाई साढ़े तीन डॉलर के करीब करीब। लेकिन अगर इसको देखा जाए 20 से 25 या ए, एक मंथ पहले तो ये 1.8 पे था, ऑलमोस्ट टू डॉलर के करीब। तो ये टू एक्स प्रॉफिट ऑलरेडी दे चुका है पिछले एक से डेढ़ मंथ के अंदर। अभी इसके टोकन की प्राइस हाई हो चुकी है, क्यों? क्योंकि ये सोलाना की ब्लॉकचेन का है। यहाँ पे सोलाना को देखो तो सोलाना एक मंथ पहले यहाँ पे था भाई ऑलमोस्ट डेढ़ सौ डॉलर पे, अब यहाँ पे ढाई सौ डॉलर को भी क्रॉस कर चुका है। तो सोलाना जैसे ही पंप हुआ तो इसके इसकी ब्लॉकचेन के ऊपर जितने भी छोटे मोटे टोकन बने हुए थे वो भी वहाँ पे पंप हो जाते हैं। इसी तरीके से जब भी इथीरियम पंप होता है तो इथीरियम की ब्लॉकचेन के ऊपर जितने भी छोटे टोकन बने होते हैं वो भी यहाँ पे पंप होते हैं। अब यहाँ पे जैसे ही सोलाना नीचे गिरेगा ना, तो सोलाना जैसे ही गिरेगा तो मैंने आपको जो टोकन दिखाया है डब्ल्यू आई एफ, वो भी भाई यहाँ पे गिर जाएगा, क्योंकि सोलाना की ब्लॉकचेन के ऊपर वो बना है और सोलाना जैसे ही नीचे आएगा तो वो सारे भी गिर जाएंगे। तो ये चीज़ आप लोगों को हमेशा याद रखनी है, एक ट्रेडर को पता होना चाहिए जिस टोकन के अंदर वो यहाँ पे ट्रेड कर रहा है या फिर इन्वेस्ट कर रहा है तो वो टोकन किस ब्लॉकचेन के ऊपर बना है, ताकि आप लोगों को वो ब्लॉकचेन पता हो और आप उसके बड़े टोकन को देखो कि उसका फ्यूचर क्या है। यहाँ पे जैसे सोलाना का एक लॉन्ग टर्म फ्यूचर लगता है यहाँ पे, तो भाई ये चीज़ आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इंटरनेट पे आप सर्च करके वो टोकन भी निकाल सकते हो कि सोलाना की ब्लॉकचेन के ऊपर कौन कौन से टोकन है, इथेरियम की ब्लॉकचेन के ऊपर कौन कौन से टोकन है, और वो टोकन आप लोग अपनी फेवरेट लिस्ट में भी ऐड करके रख सकते हो, ताकि जब इथेरियम नीचे गिरे तो आपको मौका मिले खरीदने का उनके छोटे जो एक डॉलर के टोकन होते हैं दो के, जब इथेरियम ऊपर जाएगा आपको प्रॉफिट होगा। और बाय the way ये सारी चीज़ें मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर भी बताता रहता हूँ फ्री में, तो ज्वाइन कर लो, लिंक आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। एक तरह से भाई पूरी डिटेल वहाँ पे टाइम टू टाइम आपको वॉइस मैसेज करके मैं वहाँ पे बताता रहता हूँ। तो आज के लिए मैं मेरा जो बेसिक चीज़ थी मैंने आपको ये बताया कि जिस भी टोकन के अंदर आपको ट्रेड करनी है सबसे पहले एक चीज़ देखनी है कि भाई वो किस ब्लॉकचेन के ऊपर बना है। दूसरी चीज़, अच्छा ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई भी टोकन के अंदर मैं यहाँ पे दोस्तों ट्रेड कर रहा हूँ, तो एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पे मेरे पास एक टोकन है, तो मैं क्या करूँगा कि मनी फ्लो के अंदर जाऊँगा, ऊपर ऑप्शन मिलेगा मनी फ्लो का। एक तो यहाँ पे इन्फो का ऑप्शन मिलता है ना, जहाँ पे आपको टोकन का डिटेल पता चलती है ब्लॉकचेन वाली। दूसरा है मनी फ्लो का। तो ये आपको देखना है कि पिछले एक दिन में यहाँ पे कितने लोगों ने ट्रेड किया है। तो यहाँ पे देखिए इकतालीस मिलियन, 41 मिलियन लोगों ने इस टोकन को बाई खरीदा एंड बाई एंड सेल किया है। इकतालीस मिलियन लोग एक टोकन के अंदर, तो कितनी ज़्यादा प्रॉफिट यहाँ पे लोग बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे स्कैल्पिंग होती है स्पॉट ट्रेडिंग में एक दो मिनट की। जैसे ही मैं इसको लास्ट पंद्रह मिनट पे करूँगा तो देखिए दोस्तों ये टोकन कभी ऊपर आता है कभी नीचे। जैसे ही यहाँ पे रेड कैंडल बनता है तो लोग यहाँ पे खरीद लेते हैं काफ़ी ज़्यादा, मतलब 200-300 डॉलर के थोड़ा सा एक परसेंट भी मार्केट ऊपर जाती है ना तो उनका प्रॉफिट उनको पता नहीं कितनी ज़्यादा मिल जाता है, क्योंकि क्वांटिटी में ज़्यादा खरीदते हैं और ये टोकन की प्राइस भी कम होती है, तो इसीलिए अच्छे यहाँ पे टोकन दिए जाते हैं। मैं एक एक करके ये सारी चीज़ें आपको लॉन्ग टर्म तक सिखाता रहूँगा और मैं ये सोच रहा हूँ कि बाइनेंस का कोर्स भी इसी चैनल के ऊपर मैं मुकम्मल डिटेल के साथ बना के अपलोड करूं। मैं ये चाहता हूं कि आप सभी लोग घर बैठ के अपनी फैमिली के लिए पैसे कमाओ, कुछ बड़ा करो, आपको कोई जॉब ना करनी पड़े। अगर आप लोग बाइनेंस के ऊपर लॉन्ग टर्म तक पैसे कमाना चाहते हो तो उसके लिए ज़रूरी है आपके लिए सबसे पहले ये बेसिक चीज़ें सीखना कि भाई टोकन को फॉलो कैसे किया जाता है, मार्केट को कैसे पकड़ा जाता है। और दूसरी बात, आपको आइडिया हो जाता है कि भाई ये टोकन के अंदर जो मैं ट्रेड कर रहा हूँ ये किस ब्लॉकचेन का है और उस ब्लॉकचेन के चांसेस क्या लगते हैं। तो ये सारी चीज़ें बेसिक जब मैं आपको समझा लूँगा तो फिर मैं आपको लाइव यहाँ पे आके प्रॉफिट बना के भी सिखाऊंगा और बनाना भी सिखाऊंगा। तो कैसी लगी मेरी वीडियो, हंड्रेड में से कितने नंबर दोगे मुझे कमेंट में बता देना, ताकि मुझे पता चले कि इस टॉपिक पे आप लोग और भी वीडियो देखना चाहते हैं और मैं और भी वीडियो फिर बनाऊंगा स्पीड के साथ। अभी तो टाइम लग जाता है, पाँच छः दिन में एक वीडियो बना पाता हूं बाइनेंस के ऊपर। अगर आप लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स है तो भाई एक दिन छोड़ के दूसरे दिन एक वीडियो बाइनेंस के ऊपर बना, बनाता रहूँगा, ताकि आपको न्यू से न्यू चीज़ें सिखाऊँ। और ये पूरी ज़िंदगी के चलने वाला काम है भाई, ऐसा नहीं कि एक बार मार्केट हाथ से निकल गई, टोकन ऊपर चले गए तो दोबारा कभी मौका नहीं मिलेगा। काम जो रियल होता है ना वो ऐसे होता है, कभी मार्केट नीचे कभी ऊपर, कभी नीचे कभी ऊपर। तो इस तरीके से आप लोग पूरी ज़िंदगी यहाँ से कमाते रहोगे। चलिए, और आपका जो भी सवाल हो, नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो आनी चाहिए, टॉप फाइव टोकन के ऊपर आनी चाहिए कि टॉप फाइव टोकन मेरे फेवरेट कौन से हैं जिनके अंदर मैं ट्रेड करता हूँ स्पॉट ट्रेडिंग दिन में डेली, तो उसके ऊपर आनी चाहिए या फिर नहीं, कमेंट में मुझे बताना। अभी के लिए इतना ही, अगली वीडियो में मिलते हैं जल्दी।